हाई फ्रेंड्स कैसे आप सभी आज हम अपने पर्दों को नया लुग देने के लिए घर में पड़ी हुई कुछ ना कुछ चीजों से उनको डेकुरेट करेंगे सबसे पहले अपने पर्दे हैं उनको प्लेट्स बनाकर उनको इखटा कर लें और फिर एक रवर्मेंट की हेल्प से उसको पर्दे के अंदर इंसर करके एक लूब बना लीजिए लूब बनाने के बाद में उसको कच्के टायट कर लीजिए कि वो निकलेना उसके बाद मैं आपको दीरे दीरे से उसको पूरे फैलाना है एक फ्लॉवर की शेप देनी है जैसा कि आप यूडियो में देख सकते हैं कि मैंने प्यारी से एक फ्लॉवर्स बनाने की कोशिश किया है जब आप पूरी प्लेट को ओपन करें तो दौनों कॉर्णर को पास में लाकर एक पिन की सेफटी पिन की हैल्फ से उन्हें सिक्यूर कर लें जब आप उसको safety pin की help से secure कर लेंगे तो आप पर कोई भी ऐसा ब्रॉज जो आपका waste पर रहा उसकी help से आप उसको बीच में लगाकर उसको एक नया look दे सकते हैं मैंने अपनी साड़ी pin को use करके एक सुन्दर सा look create किया है आप देखी सकते हैं वीडियो में मेरी साड़ी pin है उसको मैं flower की middle में लगाकर एक प्यारा सा flower ready कर दिया है You can see how the result Second आप किसी भी waste less को अपने curtain के उपर cover करके पीछे साइट से safety pin की help से secure कीजी और आपका ready है एक cute सा curtain आप वीडियो में देखी सकते हैं मैं कैसे आइसको secure कर रहा हूँ safety pin की help से और यह look में बहुत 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 जादर beautiful लग रहा है है ना आपके पास जो भी waste cheese परी हो less हो या आपके पास कोई भी ऐसी duty हो जो देखने में बहुत attractive लगती है आप उससे curtain का look change कर सकते हैं you can see how is it थर्ड लुक में भी मैंने एक less और एक साड़ी का batch लिया है उसको इन दोनों को एक साथ pin up करकर safety pin की safety pin से secure करके अपने curtain के ऊपर cover करके आप प्लेट्स आसानी से बना सकते हैं कोई जाधा time नहीं लगेगा आप पीछे से secure करिए और आपका तयार है cute सा curtain you can see पीछे से अच्छे से pin से secure करिए ताके कोई भी इसे खीज कर निकाल ना सके you can see यह कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है ना second and fourth look create करने के लिए मैंने अपना bracelet लिया इसको simply आपका जो normal कोई भी bracelet हो उसको आप curtain में इस तरीकी से जैसे मैंने प्लेट्स बना के एक साथ लगा कर उनको इसमें insert करा है वैसे ही आप look create कर सकते हैं देखी simple सा look create हो गया और जो बहुत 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 क्यूट लग रहा है fifth curtain लो create करने के लिए मैंने अपने गले का चोकर necklace लिया है जिसको मैं इस curtain में प्लेट्स बना कर इस तरीकी से insert कर लिया insert करने के बाद में हम पीछे से अच्छे से secure कर लेंगे ताके ये पूरी तरीके से tight हो जाए you can see ये कितना प्यारा लग रहा है कैसा लग रहा है guys बताएगे